हेलो एवरीवन, मैं Priyanka Choudhary आप सभी का अपने प्यारे से यूट्यूब चैनल Hindi Cafe में हार्दिक अभिनंदन करती हूँ। आज के इस वीडियो मॉड्यूल में हम पढ़ने वाले हैं class_9 संस्कृत की बुक शेमुषी_भाग_1 का Chapter-6 भ्रान्तो बाल है। तो डियर स्टूडेंट्स, भ्रांत का अर्थ होता है भ्रमित अर्थात भटका हुआ, बाल है बालक। तो इस प्रकार से जो हमारा शीर्षक है भ्रान्तो बाल है, उसका अर्थ हुआ भ्रमित अर्थात भटका हुआ बालक। तो डियर स्टूडेंट्स, हमेशा की तरह सबसे पहले हम पाठ परिचय पढ़ेंगे और उसके बाद पाठ का हिंदी अनुवाद करेंगे। तो देखिए पाठ परिचय। प्रस्तुतो अयं पाठः संस्कृत प्रौढ़ पाठावली इति कथा ग्रंथात् संपादनं कृत्वा संगृहीतो अस्ति। प्रस्तुतो अयं प्रस्तुत है पाठः पाठ संस्कृत प्रौढ़ पाठावली इति कथा ग्रंथात् कथा ग्रंथ से संपादनम संपादित कृत्वा करके संगृहीतो अस्ति संग्रहित किया गया है। प्रस्तुत यह पाठ संस्कृत प्रौढ़ पाठावली कथा ग्रंथ से संपादित करके संग्रहित किया गया है। अस्यां कथायाम एके तादृशः बालः चित्रितो अस्ति यस्य रुचि स्वाध्याय अपेक्षया क्रीडने अधिका भवति। अस्याम इस कथायाम कथा में एक है एक तादृश उस प्रकार के बाल है बालक का चित्रितो अस्ति चरित्र है यस्य जिसकी रुचि रुचि स्वाध्याय अपेक्षया अध्ययन की अपेक्षा क्रीडने खेलने में अधिका अधिक भवती होती है। इस कथा में एक उस प्रकार के बालक का चरित्र है जिसकी रुचि अध्ययन की अपेक्षा खेलने में अधिक होती है। सः सर्वदा क्रीडनार्थम एव अभिलषति परः च तस्य सखायः स्वस्व कर्मणि संलग्नाः भवन्ति। स वह सर्वदा हमेशा क्रीडनार्थम एव खेलने के लिए ही अभिलषति इच्छा रखता है, परः च और लेकिन तस्य उसके सखायः मित्र स्वस्व कर्मणि अपने कार्य में संलग्नाः व्यस्त भवन्ति होती हैं। वह हमेशा खेलने के लिए ही इच्छा रखता है और लेकिन उसके मित्र अपने कार्य में ही संलग्न होते हैं अर्थात व्यस्त होते हैं। अस्मात् कारणात् ते अनेन सह न क्रीडन्ति। अस्मात् इस कारणात् कारण से ते वे अनेन दूसरों के सह साथ न नहीं क्रीडन्ति खेलते हैं। इस कारण से वे दूसरों के साथ नहीं खेलते हैं। अतः एकाकी स नैराश्यं प्राप्य विचिन्तयति यत् स एव रिक्तः सन् इतस्ततः भ्रमति। अतः इसलिए एकाकी अकेला सह वह नैराश्यम निराशा को प्राप्य प्राप्त करके विचिन्तयति सोचता है यत की स वह एव ही रिक्तः खाली सन होकर इतस्ततः इधर उधर भ्रमति घूमता है। इसलिए अकेला वह निराश निराशा को प्राप्त करके सोचता है कि वह ही खाली होकर इधर उधर घूमता है। कालांतरे बोधो भवति यत् सर्वे अपि स्व स्व कार्यं कुर्वन्तः सन्ति।
कालांतरे समय के साथ बोधो बोध भवती होता है, यत की सर्वे अपि सभी स्व स्व कार्यम अपने अपने कार्य कुर्वन्ते हैं करते रहते संति हैं। समय के साथ बोध होता है कि सभी अपना अपना कार्य करते रहते हैं। अतः मयापि तत् एव कर्तव्यम येन मम काले सार्थक स्यात्। अतः इसलिए मयापि मुझे भी तत् एव वैसा ही कर्तव्यम करना चाहिए, येन जिसके द्वारा मम मेरा कालह समय सार्थक है सार्थक स्यात् हो। इसलिए मुझे भी वैसा ही करना चाहिए जिसके द्वारा मेरा समय सार्थक हो। क्लियर? अब देखिए बेटा पाठ का हिंदी अनुवाद। भ्रांत है कश्चन बाल है पाठशाला गमन वेलायाम क्रीडितुम अगच्छत। भ्रांत है भटकता हुआ या भ्रमित, कश्चन कोई बाल है लड़का, पाठशाला गमन वेलायाम पाठशाला जाने के समय क्रीडितुम खेलने के लिए अगच्छत गया। कि भ्रमित अर्थात भटकता हुआ कोई लड़का विद्यालय जाने के समय खेलने के लिए गया। किंतु तेन सह केलिभिः कालम क्षेप्तुम तदा को अपि न वययेषु उपलभ्यमान आसीत्। किंतु तेन उसके सह साथ केलिभिः खेल द्वारा कालम समय क्षेप्तुम बिताने के लिए तदा उस समय को अपि कोई भी न नहीं वह येसु मित्रों में से उपलभ्यमान उपलब्ध आसीत था। किंतु उसके साथ खेल द्वारा समय बिताने के लिए उस समय कोई भी उसके मित्रों में से उपलब्ध नहीं था। यतः ते सर्वे अपि पूर्वदिन पाठान स्मृत्वा विद्यालय गमनाय त्वरमाणा अभवन। यतः क्योंकि ते वे वे कौन बेटा? उसके मित्र। सर्वे अपि सभी पूर्व दिन पाठान पहले दिन वाले पाठों को स्मृत्वा याद करके विद्यालय गमनाय विद्यालय जाने के लिए त्वरमाणा जल्दी में अभवन थे, क्योंकि वे सभी मित्र पहले दिन वाले पाठों को याद करके विद्यालय जाने के लिए जल्दी में थे। तंद्रालु बालः लज्जया तेषां दृष्ट पथम अपि परिहरन एकाकी किमपि उद्यानम प्राविशत। तंद्रालु आलसी बालः बालक ने लज्जया शर्म से तेषां उनसे दृष्टि पथम अपि नजर भी परिहरन बचाता हुआ एकाकी अकेला किमपि किसी उद्यानम बगीचे में प्राविशत गया। कि आलसी बालक शर्म से उनसे अपनी नजर बचाता हुआ अकेला किसी उद्यान में गया। सह अचिंत्यत विरमतु एते वराका पुस्तक दासा। सह उसने अचिंत्यत सोचा, विरमनतु रहने दो एते इन वराका बेचारे पुस्तक दासा पुस्तकों के दास को। उसने सोचा कि इन बेचारे पुस्तकों के दास को रहने दूं। पुस्तकों के दास अर्थात बेटा किताबी कीड़ा।
अहम तु आत्मानं विनोदिष्यामि, अहम मैं तू तो आत्मानं स्वयं को विनोदिष्यामि आनंदित करूँगा, मैं तो स्वयं को आनंदित करूँगा। संप्रति विद्यालयं गत्वा भूये क्रुद्धस्य उपाध्यायस्य मुखं द्रष्टुं न एव इच्छामि। संप्रति अब विद्यालयं विद्यालय गत्वा जाकर भूय पुनः क्रुद्धस्य क्रोधित उपाध्यायस्य अध्यापक का मुखम मुख द्रष्टुम देखना न नहीं एव ही इच्छामि चाहता हूँ। कि अब विद्यालय जाकर पुनः क्रोधित अध्यापक का मुख नहीं देखना चाहता हूँ। एते निष्कुटवासिनः प्राणीन एव मम वयस्यः सन्तु इति। एते ये निष्कुटवासिनः कोटर में रहने वाले प्राणीन पक्षी एव ही मम मेरे वयस्यः मित्र संतु होंगे इति ऐसा। और वो क्या सोच रहा है कि ये कोटर में रहने वाले पक्षी ही मेरे मित्र होंगे। अथ स पुष्प उद्यान व्रजंतम मधुकरम दृष्ट्वा तम क्रीडितुम द्वित्रिवारम आह्वयत। अथ इसके बाद सह उसने पुष्प उद्यानम फूलों के बगीचे में व्रजंतम घूमते हुए मधुकरम भंवरे को दृष्ट्वा देखकर तम उसे क्रीडितुम खेलने के लिए द्वित्रिवारम दो तीन बार आह्वयत बुलाया। इसके बाद उसने फूलों के उद्यान में घूमते हुए भंवरे को देखकर उसे खेलने के लिए दो तीन बार बुलाया। तथापि सह मधुकरे अस्य बालस्य आह्वानं तिरस्कृतवान। तथापि फिर भी सह उस मधुकर मधुकर ने या भंवरे ने अस्य इस बालस्य बालक के आह्वानम निमंत्रण को तिरस्कृतवान ठुकरा दिया। फिर भी उस भंवरे ने इस बालक के निमंत्रण को ठुकरा दिया। ततः भूय भूय हठम आचरति बाले स मधुकरे अगायत वयम ही मधु संग्रह व्यग्रा इति। ततः तब भूय भूय बार बार हठम आचरती जिद करते हुए बाले बालक को सह उस मधुकर भंवरे ने अगायत गाकर कहा, वयम हम सब ही निश्चित रूप से मधु संग्रह, मधु अर्थात फूलों के रस का संग्रह इकट्ठा करने में व्यग्रा व्यस्त हैं इति ऐसा। तब बार बार जिद करते हुए बालक को उस मधुकर ने गाकर कहा कि हम सब निश्चित रूप से फूलों का रस इकट्ठा करने में व्यस्त हैं। अब आगे देखो बेटा। तदा स बाले अलम भाषणेन अनेन मिथ्या गर्वितेन कीटेन इति विचिन्त्य अन्यत्र दत्त दृष्टि चंचवा तृणशलाकादिकम आददानम एकम चटकम अपश्यत। तदा तब स उस बाले बालक ने अलम रहने देता हूँ भाषणेन बात करना अनेन इस मिथ्या गर्वितेन झूठे घमंडी कीटेन कीड़े से इति ऐसा विचिन्त्य सोचकर अन्यत्र दूसरी ओर दत्त दृष्टि नजर डाली चंचवा चोट से तृणशलाकादिकम तिनका आददानम ले जाते हुए एकम एक चटकम नर चिड़िया को अपश्यत देखा।
तब उस बालक ने क्या सोचा कि इस झूठे घमंडी कीड़े से बात करना रहने देता हूं। ऐसा सोचकर जब उसने दूसरी ओर अपनी नजर डाली तो उसने देखा कि चोंच से तिनका ले जाते हुए एक नर चिड़िया को देखा। अवदत च अयि चट कपोत, अवदत बोला, च और अयि हे, चट कपोत नर चिड़िया, और बोला हे नर चिड़िया, मानुषस्य मम मित्रम भविष्यसि, मानुषस्य मनुष्य के मम मुझ मित्रम मित्र भविष्यसि बनोगे, कि मुझ मनुष्य के मित्र बनोगे। एही क्रीड़ावह, एही आओ क्रीड़ावह खेलते हैं, आओ खेलते हैं। एतत् शुष्कम तृणम त्यज्य स्वादिनी भक्षकवलानि ते दास्यामि इति। एतत् इस शुष्कम सूखे तृणम तिनके को त्यज्य छोड़ो, स्वादुनि स्वादिष्ट भक्ष्य कवलानि भोजन के निवाले ते तुम्हें दास्यामि दूंगा इति ऐसा कि इस सूखे तिनके को छोड़ो, मैं तुम्हें स्वादिष्ट भोजन के निवाले दूंगा। स तु मया वटद्रुमस्य शाखायां नीड़म कार्यम इति उक्त्वा स्वकर्म व्यग्रः अभवत्। स उसने, तू तो, मया मेरे द्वारा, वटद्रुमस्य वट वृक्ष की शाखायाम शाखा पर नीड़म घोंसला कार्यम बनाना है इति उक्त्वा ऐसा कहकर स्वकर्म व्यग्रह अपने काम में अभवत लग गया। कि उसने क्या कहा कि मेरे द्वारा वट वृक्ष की शाखा पर घोंसला बनाया जाना है, ऐसा कहकर वह अपने कार्य में लग गया। तदा खिन्नः बालकः एते पक्षिणः मानुषेषु न उपगच्छन्ति। तदा तब खिन्नः निराश बालकः बालक ने कहा, एते ये सब पक्षिण पक्षी मानुषेषु मनुष्य के न नहीं उपगच्छन्ति पास जाते हैं। तब निराश बालक ने कहा कि ये सब पक्षी मनुष्य के पास नहीं जाते हैं। तद अन्वेष्यामि अपरम मानुष उचितम विनोदयतारम इति विचिन्त्य पलायमानम कमपि श्वानम अवलोकयत। तद तो अन्वेष्यामि खोजता हूँ, अपरम दूसरे मनुष्य उचितम मनुष्य के लायक विनोदरीयता आनंदित करने वाले को इति यह विचिन्त्य सोचकर पलायमानम भागते हुए कमपि किसी श्वानम कुत्ते को अवलोक्यत देखा कि मनुष्य के लायक किसी दूसरे आनंदित करने वाले को खोजता हूँ, यह विचार कर उसने किसी कुत्ते को भागते हुए देखा। प्रीतः बालः तम इत्थं संबोधयत रे मानुषाणाम मित्र। प्रीतः प्रसन्न हुए बालः बालक ने तम उसकी इत्थम इस प्रकार संबोधयत संबोधित किया या उसे कहा, रे हे मानुषाणाम मनुष्य के मित्र मित्र।
प्रसन्न हुए बालक ने उसको इस प्रकार संबोधित किया और कहा, हे मनुष्य के मित्र, किम पर्यटसी अस्मिन निदाघ दिवसे, किम क्यों पर्यटसी घूम रहे हो अस्मिन इस निदाघ दिवसे गर्मी के दिन में, कि इस गर्मी के दिन में क्यों घूम रहे हो। इदम प्रच्छाय शीतलम तरुमूलम आश्रयस्व, इदम इस प्रच्छाय शीतलम शीतल छाया देने वाले तरुमूलम पेड़ के नीचे आश्रयस्व आश्रय लो, इस शीतल छाया देने वाले पेड़ के नीचे आश्रय लो। अहम अपि क्रीड़ा सहायम त्वाम एवं अनुरूपम पश्यम इति, अहम अपि मैं भी क्रीड़ा सहायम खेल में सहायक त्वम तुम्हें एवं अनुरूपम जैसे किसी को पश्यम देख रहा इति ऐसा कि मैं भी खेल में सहायक तुम्ही जैसे किसी को देख रहा हूँ। कुकुर है प्रतिवदत, कुकुर है कुत्ते ने प्रतिवदत उत्तर दिया, कुत्ते ने उत्तर दिया। यो माम पुत्र प्रीत्या पोष्यति स्वामिनो गृहे तस्य रक्षा नियोग करना न मया भ्रष्टव्यम ईसद अपि। यह जो माम मुझे पुत्र प्रीतिया पुत्र के समान पोष्यति पाल रहा है स्वामी ने स्वामी के गृहे घर पर तस्य उस कि उस स्वामी के घर पर जो मुझे पुत्र के समान पाल रहा है अर्थात मेरा पालन पोषण कर रहा है, रक्षा नियोग करना रक्षा करने रक्षा कार्य करने से न नहीं मया मेरे द्वारा भ्रष्टव्यम असावधानी करनी है ईसद अपि थोड़ी सी भी कि उस स्वामी के घर की रक्षा कार्य करने में मेरे द्वारा थोड़ी सी भी असावधानी नहीं होनी चाहिए। कंप्लीट श्लोक का देखिए बेटा कि उस स्वामी के घर पर जो मुझे पुत्र के समान पाल रहा है अर्थात मेरा पालन पोषण कर रहा है, उस स्वामी के घर के रक्षा करने में मेरे द्वारा थोड़ी सी भी असावधानी नहीं होनी चाहिए। क्लियर? अब लास्ट पैराग्राफ देखिए बेटा। सर्वै एवं निषिद्य स बालो भग्न मनोरथ सन कथम अस्मिन जगति प्रत्येकम स्व स्व कार्य निमग्न भवति। सर्वै सभी के द्वारा एवं इस प्रकार निषिद्ध मना करने पर स वह बाल बालक भग्न मनोरथ है निराश सन हो गया। कथम किस प्रकार अस्मिन इस जगती संसार में प्रत्येकम प्रत्येक प्राणी स्व स्व कार्य अपने अपने कार्य में निमग्न लगा हुआ भवती होता है।
सभी के द्वारा इस प्रकार मना करने पर वह बालक निराश हो गया और सोचने लगा कि किस प्रकार इस संसार में प्रत्येक प्राणी अपने अपने कार्य में लगे हुए होते हैं। न को अपि माम इव वृथा कालक्षेपम सहते। न नहीं को अपि कोई भी माम इव मेरी तरह वृथा व्यर्थ में कालक्षेपम समय बिताना सहते सहन करते हैं कि कोई भी मेरी तरह व्यर्थ में समय बिताना सहन नहीं करते हैं। नमः एतेभ्य यही में तंद्रालुतायाम कुत्सा समापादिता। नमः नमस्कार है एतेभ्य इन सभी को, इन सभी को नमस्कार है। किन को बेटा? यही जिनके द्वारा मैं मुझ में तंद्रालुतायाम आलस्य के प्रति कुत्सा घृणा समापादिता उत्पन्न की गई, कि जिनके द्वारा मुझ में आलस्य के प्रति घृणा उत्पन्न की गई, ऐसे लोगों को मेरा नमस्कार है। अथ स्व उचितम अहम अपि करोमि इति विचार्य त्वरितम पाठशालाम अगच्छत। अथ अब स्व उचितम अपने लायक कार्य अहम अपि मैं भी करोमि करता हूँ इति ऐसा विचार्य विचार करके त्वरितम शीघ्र ही पाठशालाम पाठशाला या विद्यालय अगच्छत चला गया। अब अपने लायक कार्य मैं भी करता हूँ ऐसा विचार करके शीघ्र ही विद्यालय चला गया। ततः प्रभृति स विद्या व्यसनी भूत्वा महतीं वैदुषीं प्रथां संपदं च अलभत। ततः तब से प्रभृति लेकर स वह विद्या व्यसनी विद्या की लत वाला भूतवा होकर महतीम महान वैदुषीम विद्वता को प्रथाम प्रसिद्धि को संपदम संपदा को अर्थात धन दौलत को च और अलभत प्राप्त किया। तब से लेकर वह विद्या की लत वाला होकर महान विद्वता को प्रसिद्धि को और संपदा को प्राप्त किया। क्लियर? तो डियर स्टूडेंट्स, यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you.